Hello friends, internet of things के लेक्चर नंबर थ्री में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं applications of IoT in health sector. Health अगर देखा जाए तो हर जीव के लिए सबसे इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इम्पोर्टेंट कंसंट्रेशन की बात है। अब हर सिस्टम में अगर हेल्थ की बात हम करें तो ह्यूमन हेल्थ में चूँकि लाइफ से जुड़ा हुआ मैटर है तो ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। और आज के डेट में सामाजिक बदलाव के कारण हमारे साथ बहुत सारे हेल्थ इशू उठ खड़े हुए हैं। अब धीरे धीरे संयुक्त परिवार तो रहा नहीं, अब एकल परिवार में चेंज हो गया है करीब करीब, और ये शहर में गांव में हर जगह हो रहा है। अब धीरे धीरे परिवार, एक परिवार की बात ही करने, इंडिविजुअल लोग अब जीवन यापन करने लगे हैं, बैचलर लाइफ जी रहे हैं। ऐसी स्थिति में हेल्थ से संबंधित जो चिंताएं हैं वो लगातार बढ़ती जा रही हैं। हाल के दिनों में हम आपने न्यूज़ में, बहुत सारे न्यूज़ चैनल में, न्यूज़पेपर में हमने देखा है कि हार्ट अटैक के मामले बहुत तेज़ी से बढ़े हैं। लोग चलते फिरते हार्ट अटैक से डेथ हो जा रही है। किसी पार्टी में गए हैं वहाँ पे हार्ट अटैक हो जा रहा है, नाचते गाते हार्ट अटैक हो रहा है, किसी प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं हार्ट अटैक हो जा रहा है, इवन if कोई लेक्चर दे रहा है हार्ट अटैक हो जा रहा है। और इसमें बहुत बड़े बड़े हस्तियों को हमने खोया है। एपीजे अब्दुल कलाम साहब का एग्जाम्पल हमारे आपके सामने है, वो लेक्चर दे रहे थे यूनिवर्सिटी में। अब सवाल है कि हेल्थ सिस्टम जो हमारे देश में है वो तो अभी भी बहुत आले दर्जे का नहीं माना जाएगा, बहुत ही वीक है। शहर में आपको डॉक्टर मिल जाएंगे, गांव में तो डॉक्टर जल्दी मिलते नहीं हैं, मिलते हैं तो स्पेशलाइज्ड डॉक्टर की तो कल्पना भी नहीं कर सकते, छोटे शहर में भी नहीं कर सकते। अगर कैपिटल टाउन की बात है तो वहाँ पर लोगों को पहुँचना, वहाँ रुकना, इलाज कराना, ट्रेडिशनल मेथड से जो सिस्टम है, तमाम तरह के हॉस्पिटल, फर्जी हॉस्पिटल भी आ गए हैं। चूँकि इंसानी जीवन बड़ा अनमोल है तो ऐसी स्थिति में हम अपने हेल्थ से संबंधित कंसर्न तो रखेंगे। आदमी अपने पूरे जीवन की कमाई खर्च कर देता है, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या हमें प्रॉपर टाइम में सही मेडिकल एड मिल पाता है?
जो जिस सही इलाज की ज़रूरत है हमें रियल में, क्या वो मिल पाता है? इसका निश्चित रूप से आंसर होगा नो। इसके बहुत सारे कारण हैं। सबसे पहले पेशेंट के साथ समस्या है। पेशेंट दूर दराज के किसी गांव में रहता है, कोई हेल्थ प्रॉब्लम अगर होता है तो उसे पहले ये नहीं पता कि हमें जो हेल्थ प्रॉब्लम है वो किस, उसका कारण क्या है। साथ साथ जब <clears throat> कोई प्रॉब्लम इशू होता है तो कौन से डॉक्टर को दिखाया जाए, किस डॉक्टर के पास हम जाएं। तो अगर कहा जाए तो हेल्थ इशू से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो सबसे पहला समस्या तो पेशेंट के सामने तब आती है जब उसको कोई हेल्थ इशू होता है, तो उसे पता नहीं चलता कि वो डॉक्टर कहाँ खोजे और कौन सा डॉक्टर उसका प्रॉपर इलाज कराएगा। स्पेशलाइज्ड डॉक्टर तक पहुंचने में ही दो चार डॉक्टर का चक्कर लग जाता है। हर डॉक्टर के पास खर्चे हैं, नंबर लगाइए देखेंगे। अब तो और भी सिस्टम बदल गया है, डॉक्टर टेस्ट लिख देते हैं, दो दिन चार दिन रिपोर्ट आने में लगेगा, तब तक हो सकता है उनका हेल्थ और डिटोरिएट करता चला जाए। तो ऐसी स्थिति से बचने का क्या रास्ता है, आखिर हम कैसे बचेंगे? और अगर हम IoT in health की बात करें तो आप थोड़ी देर के लिए इमेजिन करें कि कोई एक पर्सन अपने घर में, अपार्टमेंट में अकेला रहता है और रात के दस बजे उसे हार्ट से संबंधित कोई प्रॉब्लम होती है। जब तक वो समझ पाता है या जब तक वो प्रिपेयर अपने आप को कर पाता है क्या प्रॉब्लम है, जब तक वो समझने की कोशिश करता है, तब तक हो सकता है वो अचेत हो जाए। तो फिर तो मौत के सिवा उसके पास कोई रास्ता ही नहीं है, अगल बगल कोई है नहीं देखने वाला, कोई उसके हेल्प के लिए नहीं आएगा। अब जब वो अकेला आदमी किसी को कॉल नहीं कर पा रहा है, किसी के पास जा नहीं पा रहा है, रात के दस ग्यारह बज रहे हैं, तो सुबह तक तो उसकी मौत निश्चित है। खास करके उस स्थिति में जब हम देख रहे हैं कि लोग सड़क पर चलते चलते गिर के मर जा रहे हैं, तो अकेला आदमी घर में है और उसके साथ अगर कुछ होता है तो क्या कर सकता है? यहाँ पर हमारी मदद कर सकता है ये Internet of things. ये कैसे मदद करेगा? इसके Internet of things हमें बहुत सारे ऐसे टूल्स, मेडिकल डिवाइस प्रोवाइड करता है जिनका सहयोग हम लगातार ले सकते हैं। अलग अलग टाइप के डिवाइस बनाए गए हैं, बहुत सारे डिवाइस हैं, उस पर डिस्कशन तो आगे करेंगे, लेकिन अभी थोड़ी देर के लिए विचार कीजिए कि अगर हमारे पास एक ऐसा सिस्टम हो जो हमारे बॉडी में होने वाले परिवर्तन को रीड करते हुए, उसको ऑब्जर्व करते हुए उसकी तत्काल सूचना एम्बुलेंस और डॉक्टर तक पहुंचा सके। उस मेडिकल डिवाइस से हम अपनी जान बचा सकते हैं। अगर वो डिवाइस केवल इतना काम कर दे कि कोई problem, health issue, critical health issue हो, तो इमीडिएट एम्बुलेंस को हमारे एड्रेस के साथ, आजकल तो एड्रेस केवल भेज दीजिए, पता लगाना कोई मुश्किल काम नहीं है, गूगल मैप पर उपलब्ध है, तो एम्बुलेंस आपके घर पर आ जाएगा, आपके यहाँ से आपको लेकर के नियरेस्ट जो हॉस्पिटल है वहाँ तक अगर पहुँचा दे, और आपके हेल्थ रिलेटेड जो जितने भी पैरामीटर हैं उन सारे पैरामीटर को अगर ऑनलाइन वो इमीडिएट ट्रांसफ़र कर दे डॉक्टर के पास, तो जब तक आप डॉक्टर तक पहुँचेंगे तब तक डॉक्टर को ये सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे कि एक पेशेंट अभी 10 मिनट में हमारे यहाँ आ रहा है, उनके साथ ये हेल्थ इशू है और इनका लाइफ खतरे में है, इसको इमीडिएट हम क्या करें कि वो बचाव हो सके। तो डॉक्टर के पास आधा घंटा समय तो होंगे। ये काम तो दूसरा पर्सन भी इतनी मदद नहीं कर सकता। घर का कोई मेंबर है, अगर कुछ स्थिति होती तो वो क्या करेगा, वो एम्बुलेंस को कॉल करता है, वो एम्बुलेंस को लेकर के डॉक्टर के पास जाता है। डॉक्टर के पास आपका कोई अगर प्रीवियस हिस्ट्री नहीं है तो, तो उसको पूरी हिस्ट्री बताइए, समझेगा, उसके बाद उसको मेडिकल प्रिपरेशन में समय लगेगा, तो आधा घंटे समय लग सकते हैं। वो आधा घंटा समय बहुत क्रिटिकल होता है किसी भी पेशेंट में, एक्सीडेंट के केस में। तो ऐसी स्थिति में अगर आपका इंफॉर्मेशन, आपका हेल्थ स्टेटस, कि आपको शुगर है कि नहीं, आपके बीपी की क्या स्थिति है, आप प्रीवियस और कौन कौन सी दवाएं चल रही हैं, अगर ये सारा इंफॉर्मेशन डॉक्टर को 20 मिनट पहले मिल जाए तो 20 मिनट में तो आपकी जान बचाने के लिए बहुत सशक्त हो जाते हैं और डॉक्टर आसानी से आप हॉस्पिटल पहुंचेंगे तब उससे पहले आपके ट्रीटमेंट की सारी प्रोविज़न वहाँ कर दी जाएगी। आप वहाँ एम्बुलेंस पहुँचेगा, आपका ट्रीटमेंट शुरू हो जाएगा, आपकी जान बचाने की संभावना बढ़ जाएगी। तो इस तरह के सिस्टम की बात करता है IoT. अब देखिए IoT की बात अगर हम करें तो इसका एप्लीकेशन Health Sector में क्या है। सबसे पहले रिमोट पेशेंट मॉनिटरिंग। अब दूर दराज गांव में रहने वाले पेशेंट के पास डॉक्टर उपलब्ध नहीं है, वो पेशेंट हर महीने हर हफ्ते डॉक्टर के यहाँ आ नहीं सकता, डॉक्टर के यहाँ भी काफ़ी भीड़ है, डॉक्टर की संख्या हमारे यहाँ कम है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। ऐसी स्थिति में अब हम टेलीमेडिसिन की तरफ बढ़ रहे हैं।
तो ऐसी स्थिति में अगर हमारे पास रिमोट पेशेंट मॉनिटरिंग सिस्टम हो, निश्चित रूप से IoT डिवाइस होगा जो आपके बॉडी पर हो सकता है, आपके रिस्ट बैंड के रूप में हो, स्मार्ट वॉच के रूप में हो, आपके आँख से संबंधित अगर कोई समस्या है तो आपके लेंस के साथ वो स्मार्ट डिवाइस को लगा दिया जाएगा, आपके बॉडी के किसी पार्ट में लगा दिया जाएगा। इवन if अगर हम चाहें तो बॉडी के अंदर भी उसको फिक्स किया जा सकता है, जिसे इंटरनल ऑर्गन का सारा रिपोर्ट और लाइव फिगर भी वो दे सकते हैं। तो इस तरह के डिवाइस बड़े काम के हैं। इस डिवाइस को आप अपने जूते में, अपने सॉक्स में, हैंड ग्लव्स में कहीं भी लगा सकते हैं। अब बहुत सारे मेडिकल असिस्ट असिस्टेंट डिवाइसेज जो है, जैसे ग्लूकोमीटर है, बीपी मीटर है, ये सारा चीज़ तो आज के डेट में आसानी से उपलब्ध है। मेडिकल स्टोर से भी लोग खरीद करके रखते हैं, हर पर्सन के पास मिल जाएगा। लेकिन यदि रियल कोई पेशेंट है और उसको किस तरह से ट्रीट करना है, इसके लिए अगर हम IoT का सहारा लें तो ये जो इंडिविजुअल डिवाइसेज हम खरीद करके घर में रखते हैं, इससे ज़्यादा कारगर होगा वो सिस्टम। तो सबसे पहले रिमोट पेशेंट की मॉनिटरिंग की जा सकती है। पेशेंट के साथ हम वेरिएबल डिवाइस लगा देंगे और वो पल पल वहाँ जो भी उनके पास डेटा जनरेट होंगे उनकी बॉडी से, उसका एक स्टोरेज इक्विपमेंट होगा, मेमोरी होगा, मेमोरी में स्टोर करेंगे। और IoT का मतलब है इंटरनेट के थ्रू कंसर्न, चाहे क्लाउड पर सेव कर दिया जाए, डॉक्टर के पास जो हमारे पास डॉक्टर के पास जो पेशेंट की फाइल है, उस फाइल के साथ ये डेटा लगातार अपडेट होता रहेगा। तो अगर स्थिति में कोई डिटोरिएशन है तो डॉक्टर आसानी से रिकमेंड कर सकता है। वहाँ किसी भी अगल बगल के कोई हेल्थ एसोसिएट पर्सन है, इवन if compounder है, कोई छोटा डॉक्टर है, तो उसको भी वो गाइड कर सकते हैं। लेकिन वो कब गाइड करेंगे? जब आपको रियल टाइम डेटा उपलब्ध हो। और रियल टाइम डेटा उपलब्ध कराता है IoT डिवाइस रिमोट पेशेंट के लिए, जिसकी मॉनिटरिंग लगातार की जा सकती है। बाहर में, शहर में किसी एक कमरे में बैठ करके डॉक्टर इस काम को कर सकते हैं। तो इसके लिए मेडिकल कंट्रोल रूम अगर बना दिया जाए तो आसानी से पेशेंट के हेल्थ की देखरेख हम कर सकते हैं। इसमें वर्चुअल हॉस्पिटल का कॉन्सेप्ट आ गया। इसके लिए किसी फिजिकल अपीयरेंस की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर पेशेंट को डॉक्टर के नज़दीक आने की ज़रूरत नहीं है, दूर से भी डॉक्टर उसकी मॉनिटरिंग कर सकते हैं, उसके हेल्थ स्टेटस को मेंटेन कर सकते हैं, जिस दवा की ज़रूरत है उनको डायरेक्ट यहाँ से निर्देश तो दे ही सकते हैं।
और एक पेशेंट को क्या चाहिए? डॉक्टर का अगर प्रॉपर सहयोग मिले तो लंबा जीवन जी सकता है। तो ये काम IoT के द्वारा संभव है। ग्लूकोज लेवल की मॉनिटरिंग कर सकते हैं हम, हार्ट रेट मॉनिटरिंग कर सकते हैं, hand hygiene monitoring. Hand hygiene आज के डेट में बड़ा ज़्यादा ही कोरोना काल में परिस्थिति आ गई। हैंड हाइजीन का कॉन्सेप्ट अब बताने की ज़रूरत नहीं है, सबको पता है। तो हाथ की सफाई के लिए आपके पास डिवाइस होगा, वो अलर्ट भी भेज सकता है, अलर्ट जनरेट कर सकता है कि भाई अभी हाइजीन की ज़रूरत है, आप हाथ को फिर से साफ कीजिए। तो हैंड हाइजीन की बात हो, even if depression and mood monitoring, ये आज की डेट में सबसे ज़्यादा साइलेंट किलर बनता जा रहा है डिप्रेशन। और डिप्रेशन ऐसी बीमारी है जो फिजिकली पता भी नहीं चलता, लोग अंदर ही अंदर कमज़ोर होते जाते हैं, मानसिक रूप से समस्या होती है उनको। तो डिप्रेशन या मूड की मॉनिटरिंग भी IoT डिवाइस के पास ऐसे सेंसर हैं जो इसको कर सकते हैं। आपकी एक्टिविटी को सेंस करके वो उस आधार पर डेटा जनरेट करके एनालिसिस करके उसकी रिपोर्ट बनाई जा सकती है कि रियल में पेशेंट डिप्रेशन का शिकार है या नहीं है। और डिप्रेशन से भी बहुत ज़्यादा हेल्थ लॉस होता है लोगों का, तो पब्लिक लॉस को बचाया जा सकता है डिप्रेशन एंड मूड मॉनिटरिंग के थ्रू। पार्किंसंस डिजीज़, आज के डेट में बीपी की समस्या बहुत अधिक बढ़ गई है, पार्किंसंस डिजीज़ का केस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और ओल्ड एज में तो सबसे ज़्यादा इसका खतरा बना रहता है। तो ऐसी स्थिति में इसके लिए भी मॉनिटरिंग डिवाइस बनाया जा सकता है। इन, इंजेस्टेबल सेंसर जो आपके शरीर के अंदर इंजेक्ट किए जा सकते हैं, कैमरा, ये पहले बहुत मुश्किल काम था, लेकिन आज की डेट में इंटरनल ऑर्गन के फंक्शन को समझने के लिए इंजेस्टेबल सेंसर भी आ गए हैं। उसको डायरेक्ट अंदर में फिट करके छोड़ा भी जा सकता है, वो IoT के थ्रू अगर जुड़े हों तो सारा इंफॉर्मेशन बाहर देते रहेंगे क्या स्टेटस है। तो कैंसर वगैरह के ट्रीटमेंट में भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हम कर सकते हैं। कनेक्टेड कॉन्टैक्ट लेंसेज, आँख से संबंधित अगर कोई समस्या है तो लेंस ही उस तरह का लगाएंगे जो आपके विजन को ठीक करने में मदद करेगा, रिपोर्ट करेगा डॉक्टर को, आपका लेंस का पावर बढ़ाना है, घटाना है, तो उसमें कोई चेंज करना है, विजन लॉस तो नहीं हो रहा है, रेटिना पर कोई प्रभाव तो नहीं पड़ रहा है, ये इन्फॉर्मेशन हमको यहाँ से मिल सकता है। और रोबोटिक सर्जी सर्जरी तो अब सफल है, सफलतापूर्वक दुनिया में कई जगह किए गए हैं, तो इसको भी हम बढ़ावा दे सकते हैं।
तो रोबोटिक सर्जरी भी आने वाले समय में हम आप देख सकते हैं, बहुत तेज़ी से इसका भी विकास किया जा रहा है। असिस्टिंग द एल्डरली, आजकल तो नौजुआ अकेले हैं, परेशान हैं, तो एल्डरली पीपल को कौन देखता है, उनके हेल्थ स्टेटस की मॉनिटरिंग कैसे होगी? बच्चे अपने सर्विस में, अपने जॉब में ही इतने व्यस्त हैं कि उनके हेल्थ का स्टेटस नहीं जान पाते हैं, घर में रहने के बाद बात नहीं कर पाते हैं, उनके पास समय नहीं है। तो ऐसी स्थिति में IoT का सहारा हम ले सकते हैं। और IoT में सबसे बड़ी बात है कि ये जितने भी हेल्थ सिस्टम हैं, इन सब के लिए अलग-अलग डिवाइस बनाए गए हैं, बनाए जा रहे हैं और नई-नई तकनीक अभी भी प्रयासरत है। तो बहुत सारी कंपनियां लगी हुई हैं जो इस तरह के डिवाइस बनाने की कोशिश कर रही हैं। अगर ये सारे डिवाइस आ जाएं तो हम आसानी से जो कॉन्सेप्ट है कि सर्वे भवन्ति सुखिनः सर्वे भवन्तु निरामया, सबको हम अच्छा स्वास्थ्य दे पाएंगे। ये जो सरकार का भी सपना है, समाज का भी दायित्व है और एक डॉक्टर की भी जो दायित्व है वो अच्छी तरह से निभा सकते हैं अगर IoT का सपोर्ट डॉक्टर को मिल जाए। डॉक्टर को हम ज़्यादा दोष नहीं दे सकते हैं क्योंकि डॉक्टर की संख्या कम है, पेशेंट बहुत ज़्यादा है, वो कितना समय देगा, आखिर वो भी तो इंसान है। तो डॉक्टर को हम ज़्यादा से ज़्यादा असिस्ट कर पाएंगे इस IoT टेक्निक से, Internet of things के सहयोग से तमाम तरह के सेंसर हम बनाएंगे, एक्चुएटर बनाएंगे और उनके थ्रू हम पेशेंट की ट्रीटमेंट करेंगे। अब बहुत कुछ तो रोबोटिक सिस्टम में ऑटोमेटिक तरीके से भी जनरेट किए जाएंगे, एनालिसिस होता रहेगा, आपके हेल्थ स्टेटस को लगातार अपडेट मिलता रहेगा, डॉक्टर को इम्प्रूवमेंट हो रहा है, दवा का असर हो रहा है, नहीं हो रहा है, पेशेंट डिटोरिएट कर रहा है, पेशेंट इम्प्रूव कर रहा है, ये सारा इंफॉर्मेशन इलेक्ट्रॉनिक तरीके से। और सबसे बड़ी बात है real time event, real time में मिलेगा, क्योंकि पेशेंट के लिए समय बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर समय का सदुपयोग हम नहीं कर पाए तो एक बार समय निकल जाने के बाद तो फिर पेशेंट को नहीं बचाया जा सकता है। तो जीवन को बचाने के लिए हमारे पास जितने भी साधन अभी तक के हैं, इन सबको स्मार्ट तरीके से इम्प्रूव और मैनेज करने की ज़रूरत है। और इस मैनेजमेंट में जो टेक्नोलॉजी हमारे पास काम करेगी वो टेक्नोलॉजी हमें प्रोवाइड करता है IoT. तो IoT में मेडिकल डिवाइसेस तमाम हैं, उन सारे मेडिकल डिवाइस के सहयोग से हम अपने आप को, अपने घर परिवार के लोगों को, अपने समाज के लोगों को और सही में जो जिसको ज़रूरत है उनका सहयोग हम कर पाएंगे। तो स्वाभाविक है कि बड़ा ही इम्पॉर्टेंट फील्ड है हेल्थ केयर सेक्टर, और इसमें भी जो बच्चे कंप्यूटर सीखते हैं, जो कंप्यूटर के फील्ड में है, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर के फील्ड में है, उनके दिमाग में एक बात स्पष्ट रूप से ये होनी चाहिए कि आप कंप्यूटर के फील्ड में भी मेडिकल असिस्टेंस के लिए IoT डिवाइस के साथ जुड़ करके मेडिकल फील्ड के डॉक्टर को, आप मेडिकल फील्ड से जुड़े हुए हर पर्सन की मदद आप कर सकते हैं। ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि हम तो कंप्यूटर के आदमी हैं, हम इंजीनियरिंग फील्ड के हैं, हमें मेडिकल फील्ड से तो कोई मतलब है नहीं, बायोलॉजी का कोई ज्ञान नहीं है। आप अगर इस फील्ड में, ये रिसर्च का सबसे बड़ा फील्ड है और इस फील्ड में लगातार काम किए जा रहे हैं। दुनिया में बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो इस फील्ड में काम कर रही हैं। अगर आप कंप्यूटर से ग्रेजुएट हैं, बीटेक एमटेक आपने किया है, तो इस फील्ड की तरफ भी आप मूव कर सकते हैं। इसके विषय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी उपलब्ध करें ताकि आप समाज की अच्छी तरह से सेवा कर सकें और जेन्युइन सेवा हो, समाज के लोगों का पैसा भी बचे, समय भी बचे। समय, पैसा और जीवन, ये बचाने का सबसे बेहतरीन अगर फील्ड कोई है, नए टॉपिक है टेक्नोलॉजी की दुनिया में, तो वो है IoT in health sector. तो इस बात को ध्यान में रखते हुए आप समझ गए होंगे, पिछले क्लास में हम लोगों ने एजुकेशन फील्ड में देखा था IoT का इंपॉर्टेंस, आज हम हेल्थ सेक्टर की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट लेक्चर में और भी दूसरे फील्ड पर डिस्कशन करेंगे। बने रहिए वीडियो के साथ। इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए यहीं समाप्त करते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।